हेलो फ्रेंड्स कैसे वह आप आशाय कि आप सब ठेक होगे तो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मिल्क प्डर से बहुत ही स्वादिश्ट और अच्छी मिठाई हाँ जिसे कि आपको एक बार खांगे तो बार-बार बना कर खांगे और यह बहुत ही एजी तरीक अपने गैस पर रख ली है और अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच घी का घी आप अपने कोडिंग डाल सकते हैं यह मैंने शुद्ध देशी घर का लिया हुआ है हो मैट घी है यह आपके पर डिपेंड है कि आप कैसा घी यूज़ करना चाहते हो लेकिन आपको इस मिठा करें तो देखिए हमारा की मेल्ट हो चुका है आप देख सकते हो जब हमारा की अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें मिक्स करेंगे दूद तो मैंने एक कप दूद लिया हुआ है और अब हम अपने दूद को गरम होने देते हैं क्योंकि बिल्कुल ठंडे दूद में आपको अपना मिल्क पॉडर नहीं डालना है फ्रेंट्स आप घर पर ही दो तीन इंग्रेडिंट में बहुत ही बड़ी और बहुत अच्छी मुठाय तेयार कर सकते हो तो देखिए हमारा दूद गरम हो चुका है तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें धीरे धीरे मिल्क पॉडर तो देखिए मैंने मिल्क पॉडर इसमें डाल दिया है और अच्छे से हिला देंगे आप अपने कोड़ देख सेते हैं कि आप कितना मिल्क पॉडर यूज करना चाहते हो या कितने मिठाई बनाना चाहते हो मैंने ये दोकटोरी मिल्क पॉडर डा तो फ्रेंट्स आपको एक बात का खास द्यान रखना है कि आपको इसे हिलाने से बंद नहीं होना है अगर आप इसे हिलाने से बंद होंगे तो यह नीचे की तरफ लग जाता है तो फ्रेंट्स मैं इसे इसी तरह लाते रहूँगी आपको इस मिठाई में 10-15 मिठाई बनकर तयार हो जाती है तो देखे फ्रेंट्स आप देख सकते हो धीरे धीरे यह है इसकी कंडिशन चेंज होती जा रही है पहले काफी पतला था अब थोड़ा सा राइट होता जा रहा है जैसे जैसे आपका मिल्क पोडर और दूध धीरे भूनेगा तो इसकी कंडिशन चेंज होती चली जाएगी आपको इससे तब तक भूनना है जिब तक है मिठाई के कंडिशन में नहीं आजाता फर आपको इसे हिलाने से बिल्कूर बन्य होना है जितना आप इस मिठाई को रहेंगे अपकी मिठाई काफे स्वारिश रहा अच्छे बनकर तेयार होगी अब आप ज्यादा मिठा पिसम्न करते हैं तो आप इसमें चीनी और भी ऐड़ कर सकते हैं लेकिन आप बाद में डाला है वह भी थोड़ा साго वह भी मैने इसे में डाल दिया है अपको जब अगला इसकी बताया है था यह एक मैंने 250 mum means को लिए हुआ था आप अगर आपको ज्यादा मिलक प्रौडि लेना है तो बड़ास ले सकते हूं इसमें भी ज्यादा मिठाई बनाना चाहते हो तो इसमें भी आपकी कम से कम मिठाई बन कर तयार हो जाए यह मैं इसमें एक कटो रियाइड करूंगी इससे आपकी मिठाई काफी अच्छी बनेगी और इसका टैस्ट भी अलग हो जाएगा और खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट अच्छी लगेगे आपको तो देखे जो मैंने इसमें इनारिल का पुरादा डाला था वहां इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है तो आपको इसी कंडेशन में इनारिल का पुरादा इसमें डालना है अगर आप बाद में डालेंगे तो कहीं से आपकी मिठाई सुके और कहीं से गेली रहेगी तो आप इसमें नाजिल का पुरादा डाल दीजिएगा फ्रेंट्स ये फटाफट बनने वाले मिठाई हैं इसमें ज्यादा टाइम बिल्कुल ही लगता है आप इसे पंद्रा मिनिट में बना कर तेग्यार कर सकते हों तो धीरे धीरे मैं इसी इस तरह हिलाती रहूंगी तो देखे फ्रेंट आप मिठाई के कंडिशन में आ रहा है तो इसे आप दो मिठाई के कंडिशन में आजिका है अब हमें के बंद कर देंगी पुर तीरे-थिरे से इस तरह हला लेंगे और फ्रेंश मैं इसे थाली में जमा रही हूं क्योंकि इस थाली सभी के घरमें इवलिबल होती हैं इसलिए आप इस थाली में इसे जमा सकते हो अगर आपके पास ट्रेय हो या फिर मिठाई का कोई भी कंटेनर हो तो आप उसमें भी प्यार होगी जितना है ठंडा हो जाता है उतनी ही यह टाइट हो जाएगा दो हम अपने चम्मच को इसे अच्छे से पूछ लेते हैं चम्मच को इसे अच्छे से अपने मिठाई को चारो तरफ से उतार लेंगे और अगर आप इस पर ड्राइफूट डालना चाहों तो अभी इस पर जमा सकते हों लेकिन अगर आप बाद में ड्राइफूट डालोगे तो भी बैस रहेगा क्योंकि अगर उसने आपने इस पर अभी ड्राइफूट से सरजाने के कोशिश की तो यह कटने में काफी दिकत्य करेगी तो इसलिए आप इसमें ड्राइफूट बाद में ही इस्केशिए उसने चारि कोश ऐसे अब तो बस और इसे चारो तरफ से अच्छे से प्रेस करके इसे बराबर एक जैसा बना कर देती हूँ को फोल की अब मैं इसे फड़ी जी तो देखे अब मैं इसा प्लेट में सार्व गरागे तो देखी एक करके मैं इसी तरह अपनी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ में नोटिफिकेशन बेर जरूर दबाई ताकि आपको हमारी नई वीडियो का लिक मिलता रही तो अगली एक नियो रेसिपी के साथ फिर से आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए बाई बाई